नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं lauki ke kofte की बहुत ही टेस्टी रेसिपी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बनाने में एकदम आसान है। यहाँ मैंने ली है 500 ग्राम लौकी। लौकी को मैंने धो कर के छील लिया है और इसका ऊपर का जो डंठल है उसे हम हटा देंगे और लौकी को हमें यहाँ इस तरह से कद्दूकस करके लेना है। डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच यहाँ हम जीरा ऐड करेंगे, आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैंने यहाँ डाला है धनिया पाउडर, एक चम्मच हम यहाँ डालेंगे अजवाइन। अजवाइन है जो हमारे पाचन के लिए बहुत ही बढ़िया होता है, साथ ही इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है। थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और दो हरी मिर्ची को मैंने यहाँ बारीक काट करके डाला है। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ मैंने लिया है एक छोटा कटोरी बेसन, तो हम यहाँ लौकी में थोड़ा-थोड़ा बेसन ऐड करेंगे और इसे हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने यहाँ थोड़ा सा बेसन और डाल दिया है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने देखिए सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है और लगभग दो छोटे चम्मच बेसन को मैंने यहाँ बचा लिया है। तो हमें बेसन इतना ही डालना है कि हमारे जो कोफ्ते हैं वो अच्छे से बाइंड हो जाएं। हमें यहाँ ज़्यादा बेसन को नहीं ऐड करना है। यहाँ मैंने तीन टमाटर और एक टुकड़ा अदरक का, आठ से दस लहसुन की कलियाँ और दो हरी मिर्ची को लिया है। इन सबको हमें पीस करके पेस्ट बनाना है। तो कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच तेल को अच्छे से गरम कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे lauki ke kofte। तो इस तरह से हम एक एक कोफ्ते यहाँ बनाएंगे। ये lauki ke kofte बहुत ही आसानी से और फटाफट से बन जाते हैं। तो मैंने यहाँ एक बैच को बना करके कढ़ाई में ऐड कर दिया है। जब ये एक साइड से सिक जाएंगे तो पलटकर हम इन्हें दूसरी साइड से सेकेंगे और यहाँ आंच को हमें मीडियम रखना है, जिससे कि जो हमारे कोफ्ते हैं वो अंदर तक अच्छे से सिक जाएं। तो यहाँ मैंने दोनों साइड से lauki ke koftoं को अच्छे से सेक लिया है। तो अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इस तरह से हम यहाँ सभी कोफ्तों को निकाल करके ले लेंगे। अब हम बाकी के जो कोफ्ते बचे हैं उन्हें भी यहाँ बना करके तैयार कर लेते हैं और इन्हें भी दोनों साइड से हम मीडियम आंच पर सेक करके इन्हें भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ मैंने सभी कोफ्तों को बना लिया है। कोफ्ते हमारे बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। अब हम जो कढ़ाई में एक्स्ट्रा तेल है उसे निकाल लेंगे और एक चम्मच तेल मैंने यहाँ रख लिया है। डालेंगे इसमें जीरा। जीरा को अच्छे से लाल कर लेंगे और एक प्याज को मैंने यहाँ बारीक काट करके लिया है।
प्याज को हमें यहाँ सुनहरा भूनना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। साथ ही डालेंगे थोड़ा सा पानी और इन्हें हम एक से दो मिनट यहाँ अच्छे से पका लेते हैं। तो मैंने यहाँ मसालों को लगभग दो मिनट पका लिया है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर के पेस्ट को और इसे भी अच्छे से मसालों के साथ मिक्स करेंगे और नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। और अच्छे से मिक्स करते हुए इसे हमें पाँच से छः मिनट यहाँ पकाना है। तो मैंने यहाँ लगभग मसालों को पाँच मिनट पका लिया है। मसाले हमारे देखिए अच्छे से पक चुके हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे दो छोटे चम्मच कसूरी मेथी और इसे हाथों से अच्छे से क्रश कर देंगे और इसे मसालों में मिक्स करके हम इसे एक मिनट यहाँ पका लेंगे। उसके बाद हम यहाँ डालेंगे पानी और इसे अच्छे से मिक्स करके इसे हम एक उबाल आने तक अच्छे से पकाएँगे। उसके बाद हम यहाँ लौकी के कोफ्तों को ऐड कर देंगे और इन्हें हम दो से तीन मिनट धीमी आंच पर पकाएँगे। तो मैंने यहाँ लगभग तीन मिनट सब्ज़ी को पका लिया है। सब्ज़ी हमारी बन कर के तैयार है। अब हम इसके ऊपर ऐड करेंगे हरा धनिया। तो ये लीजिए दोस्तों, हमारी बहुत ही टेस्टी lauki ke kofte की सब्ज़ी बन कर के तैयार है और इसे आप रोटी पराठा के साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बनाने में एकदम आसान है। तो दोस्तों, आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।